हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी लोगों का आज एक बार फिर से सुबह की पहली क्लास में, जिसमें कि हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। हम लोग टॉपिक पढ़ रहे थे विकास की अवस्थाएं। ये आपके आने वाले UP TET, C TET, super TET, D triple S B या अन्य सभी एग्जाम जिनमें आपकी चाइल्ड डेवलपमेंट पेडोगॉजी चैप्टर आते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है विकास की अवस्थाएं। इसके अंतर्गत दो पार्ट आपके करा दिए थे। पहला आपका था शैशवावस्था और इसका दूसरा पार्ट आपका था बाल्यावस्था। ये दोनों इनसे संबंधित लगभग आपके 100 पॉइंट कंप्लीट हो चुके हैं, 50-50 पॉइंट लगभग, और अच्छे से आपको पूरी व्याख्या के साथ समझा दिए गए थे। उम्मीद करते हैं आपने दोनों पार्ट देख लिए होंगे और अच्छे से तैयार हो गए होंगे। आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और तीसरा और अंतिम पार्ट जो उसकी सबसे इम्पॉर्टेंट है, किशोरावस्था के नाम से जाना जाता है। तो आप लोगों को मालूम होगा आज इसके बारे में, इससे संबंधित लगभग आपको 60 चुने हुए एकदम महत्वपूर्ण बिंदु मिलेंगे। आपको ये सभी अच्छे से याद करने हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता, कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, तो उसके लिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये सुबह की पहली क्लास है, इसका दूसरी क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो, प्रैक्टिस सेट को ज़रूर देखिएगा। शाम को 5 बजे बाल विकास की लाइव क्लास है। तो चलिए दोस्तों, पहले पॉइंट से देखते हैं 12 वर्ष से 18 वर्ष तक की आयु को क्या कहा जाता है। तो यही तो आयु होती है जो कि किशोरावस्था के अंतर्गत आती है। बाल विकास की अवस्थाओं के अंतर्गत तीसरी और अंतिम अवस्था जो आती है आपकी किशोरावस्था के नाम से जानी जाती है। तो ये 12 से 18 वर्ष की उम्र हो गई। अब इसके भी अलग-अलग कुछ भाग होते हैं, जैसे पूर्व किशोरावस्था ये होती है 12 से 16 वर्ष। हालांकि ये कई मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से बताई है, तो आपको एक जनरली इन्फॉर्मेशन के लिए दे रहे हैं, याद कर लीजिएगा। पहले आती है पूर्व किशोरावस्था, यानी कि किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था, 12 वर्ष से लेकर के 16 वर्ष तक की अवस्था। फिर आती है उत्तर किशोरावस्था, यानी कि मैच्योरिटी की एज, ये आती है 17 से 19 वर्ष की उम्र। तो दोनों याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से बढ़ना प्रारंभ हो गया। देखिए यूपी टेट का सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, किशोरावस्था बड़े दबाव, तनाव, तूफान व संघर्ष की अवस्था होती है, यह कथन किसका है? तो ये कथन स्टेनले हॉल का, और लगभग इतने बार आपको ये कथन करा चुके हैं कि आप सभी लोगों को रट गया होगा। बिल्कुल इतने बार सिर्फ यही कथन आपको करा चुके हैं। बड़े दबाव, तनाव, तूफान और संघर्ष की अवस्था है, स्टेनले हॉल ने बताया था। किसको बताया था? किशोरावस्था को। अगला, अत्यंत द्रुत एवं तीव्र विकास का काल कौन सा कहलाता है? तो देखिए वैसे तो किशोरावस्था कहलाता है, लेकिन अगर इसके अंतर्गत भी पूछा जाता है कि कौन सा काल कहलाता है, क्योंकि क्वेश्चन कभी आपसे सीधे नहीं आता है। अब पूछ दिया गया पूर्व किशोरावस्था, तब आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो पूर्व अत्यंत द्रुत यानी कि बहुत तेज़ी से और तीव्र गति से जो विकास होता है वो पूर्व किशोरावस्था में होता है। ठीक है दोस्तों, किसमें होता है? पूर्व किशोरावस्था में। अत्यंत द्रुत, द्रुत माने होता है बहुत ही अधिक तेज। ये आपका किशोरावस्था, पूर्व किशोरावस्था दोनों याद रखिएगा। अगला, किशोरावस्था में संवेग प्रायः होते हैं। तो मैं आपको ये पहले भी बता चुका हूँ, किशोरावस्था में संवेग जो होते हैं कैसे होते हैं, बहुत अधिक उग्र होते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्साइटेड होते हैं, बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं इफेक्टिव होते हैं और एक तरीके से उग्र होते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा झगड़ालू प्रवृत्ति के। तो दोस्तों ये आपको याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, किशोरावस्था में शिक्षा का क्या स्वरूप होता है। तो दोस्तों किशोरावस्था में जब बालक पहुंच जाता है तो शिक्षा पर पूर्ण रूप से ध्यान देने लगता है। पहली चीज़ क्यों देने लगता है? क्योंकि जीविकोपार्जन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए शिक्षा ग्रहण करता है। यानी कि जब बालक किशोरावस्था में पहुंच जाता है तो उसे अपने भविष्य की चिंता होने लगती है, वो सोचने लगता है कि आगे अपने जीवन को चलाने के लिए जीविकोपार्जन के उद्देश्य से हमें उसे पूरा करने के लिए किस प्रकार की शिक्षा की आवश्यकता है। यह स्वरूप होता है और यही उसका उद्देश्य होता है, इसी को लेकर शिक्षा को ग्रहण करता है। अगला, किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करते हैं, यह कथन किसका है? किशोरावस्था से संबंधित कथन है, क्रो एंड क्रो का कथन है। इन्होंने बताया था कि किशोर ही युवा ही होते हैं जो कि वर्तमान की शक्ति और भावी आशाओं को प्रस्तुत करते हैं। अगला इंपॉर्टेंट कथन है दोस्तों, इस बात पर कोई मतभेद नहीं हो सकता कि किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है। यह कथन किसका है? किल किलपैट्रिक या किर्कपैट्रिक आपको दिया हुआ मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट कथन है। केवल आपको अगर इतना ही दे दिया जाए कि जीवन का सबसे कठिन काल किसको कहते हैं, तो ये किसको कहा जाता है? याद होगा आपको, किशोरावस्था को कहा जाता है। किशोर किशोरावस्था को कहा जाता है। ये कहा किसने? तो ई ए किर्कपैट्रिक या किलपैट्रिक का कथन है, याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा कथन, इंपॉर्टेंट कथन है। अगला क्वेश्चन है, किशोरावस्था को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसे Adolescence कहा जाता है। एडल्ट कहा जाता है वैसे वयस्क को, तो उसी से बना शब्द है Adolescence. इसे किशोरावस्था को इंग्लिश में Adolescence के नाम से जाना जाता है। अगला, बालक का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास किस अवस्था में पूर्णतः प्राप्त होता है? तो बालक का जो शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास होता है यह किशोरावस्था में पूर्णता को प्राप्त करने लगता है, यानी कि मैच्योरिटी लेवल को पहुंचने लगता है। शारीरिक विकास लगभग पूर्ण हो जाता है, मस्तिष्क भी बालक का परिपूर्ण हो जाता है, इसका समाज से जुड़ चुका चुका होता है बालक, और संवेगों की प्राप्ति हो जाती है, यानी कि जितने भी संवेग बालक को चाहिए हैं वो सभी संवेग उसके अंतर्गत पहुंच जाते हैं। अब बालक अपनी इच्छा शक्ति के अनुसार उनका प्रयोग करने लगता है।
अगला, संवेगात्मक विकास में किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होते हैं? यानी कि संवेग जो होते हैं, अभी हमने क्या बताया था, अत्यधिक उग्र होते हैं, इसका मतलब है तीव्र परिवर्तन होता है, बहुत तेज़ी से बदलते हैं, ये किशोरावस्था में होता है। यानी कि एकदम से आपको बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड उग्र हो जाएंगे, फिर परिवर्तन आने लगता है, यानी कि बहुत तीव्रता से जब संवेगों में परिवर्तन आता है तो वो किशोरावस्था में आता है, याद करिएगा। अगला पॉइंट है, सामाजिक व्यवस्था में परिपक्वता किस काल में आती है? तो दोस्तों सामाजिक व्यवस्था में परिपक्वता जो होती है ये किशोरावस्था में आती है। इसका मतलब ये हो गया कि बालक समाज से जुड़ करके मैच्योरिटी की बातें, यानी कि समाज से जुड़ करके उससे संबंधित नियमों का पालन करके जिन बातों पर चर्चा हो रही है उनमें सहभागिता लेकर सक्रिय रूप से जुड़कर जब सामने आता है तो वो किशोरावस्था में इन चीज़ों से जुड़ने लगता है, समझने लगता है, याद कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं आगे किशोरावस्था कठिन काल के रूप में। तो कट-, किशोरावस्था से संबंधित जो उनमें परिवर्तन आते हैं, जो इससे संबंधित विशेषताएं हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये सभी देख लीजिएगा। सिर्फ इतने पार्ट से ही एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा। तो दोस्तों किशोरावस्था कठिन काल के रूप में होता है, तो इसमें क्या हो जाता है, समायोजन में असमर्थता होती है, संवेगात्मक अरिपक्व, अपरिपक्वता होती है, यौन आकर्षण या कर, या कह सकते हैं कि विपरीत लिंग आकर्षण, यानी कि इस अवस्था में बालक को अपने से विपरीत लिंग की ओर आकर्षण होने लगता है, कामुकता की भावना आने लगती है। और निषेधात्मक व्यवहार, यानी कि दूसरों से मना करने वाला और अपने को सुपर दिखाने का व्यवहार, अध्ययन में अरुचि, अध्ययन को छोड़कर अन्य चीज़ों में, लड़ाई झगड़े में, दूसरों से बात वार्तालाप करने में, समाज से जुड़ने में, इन चीज़ों में रुचि होती है। बहिर्गामी व्यक्तित्व होता है, यानी कि जो कुछ भी होता है दूसरों के सामने व्यक्त करके अपने को दूसरों की अपेक्षा आगे बढ़ाने और उसको सम दूसरों से ऊपर उठाने के लिए बहिर्गामी व्यक्तित्व का प्रयोग करता है। मूल्यों और आदर्शों में संघर्ष होता सबसे इम्पोर्टेंट, यानी कि इस अवस्था, ये अवस्था ऐसी होती है कि बाल्यावस्था और प्रौढ़ावस्था के मध्य की अवस्था होती है। तो मूल्य और आदर्शों में बालक को बहुत संघर्ष होता है, समझ नहीं पाता है कि हमें किस जगह पर क्या करना है। और चूंकि संवेगों का भी नया नया उसके अंदर आना प्रारंभ होते हैं, जिसकी वजह से वो आदर्श और जो मूल्य होते हैं उनको ठीक रूप से नहीं समझ पाता है कि ये किस प्रकार से उसे करना है। अगला, पेंडुलम जैसी अवस्था की अनुभूति, यानी कि उसे समझ में नहीं आता है कि हम क्या कर रहे हैं, क्या सही है क्या गलत है। सिर्फ वो अपने आप को ऊपर उठाना चाहता है और समाज से जुड़ना चाहता है, समाज में अपनी सक्रिय भागीदारिता दिखाना चाहता है साम दाम दंड भेद से। अगला, उदासीनता, दिवा स्वप्न और स्वच्छंदता, नियंत्रण और अनुशासन से मुक्ति। ठीक है दोस्तों, स्वच्छंदता ये आपके किशोरावस्था कठिन काल है, उसकी कुछ स्वरूप दिखाए गए, कुछ विशेषताएं दिखाई गई हैं कि किस रूप में किशोरावस्था कठिन काल होता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला पॉइंट आपके सामने है, किशोरावस्था की विशेषताओं की सर्वोत्तम रूप में व्यक्त करने वाला एक शब्द क्या है?
तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है, याद कर लीजिएगा, परिवर्तन। जो बालक के अंदर परिवर्तन देखने को मिलते हैं, तो चाहे वो शारीरिक रूप से परिवर्तन हो, मानसिक रूप से, भाषाई रूप में या अन्य किसी रूप में, तो सबसे अधिक परिवर्तन जो देखने को मिलते हैं वो किशोरावस्था में ही देखने को मिलते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों बताना चाहेंगे कि शैशवावस्था, बाल्यावस्था दोनों के लिंक नीचे दिए गए हैं। अधिक से अधिक संख्या में सभी क्लासेस को जरूर देखते रहिए। पिछले एक दो दिन से आप क्लासेस को नहीं देख रहे हैं तो उन क्लासेस को देखते रहिए, तैयारी करते रहिए। अगर आपको कोई डाउट हो, कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या व्हाट्सएप पर भी, या इंस्टाग्राम का नीचे आपको इंस्टाग्राम का और टेलीग्राम का लिंक दिया गया, वहाँ पर भी मुझसे जुड़ सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अगला पॉइंट है किशोरावस्था की विशेषताओं की सर्वोत्तम व्यक्त करने का रूप परिवर्तन बता दिया आपको। आगे बढ़ते हैं, किशोरावस्था, बाल्यावस्था अथवा प्रौढ़ावस्था के बीच की कैसी अवस्था, अभी हमने आपको बताया था। अब अस्थिरता की अवस्था है, यानी बालक समझ नहीं पाता है कि वो क्या कर रहा है, क्या सही है क्या गलत है, तो ये अस्थिरता की अवस्था कहलाती है, याद रखिएगा। अगला, किशोरावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषताएं क्या होती हैं? किशोरावस्था की मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के अंतर्गत आता है पूर्ण संवेगात्मक विकास के कारण स्थायित्व और समायोजन का अभाव होता है, यानी कि बालक के अंदर उग्रता की भावना आने लगती है, संवेगों का पूर्ण रूप से विकास हो जाता है, जिसकी वजह से नई नई चीज़ों को हासिल करके वो समझ नहीं पाता है कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, तो उसे समायोजन की समस्या होती है और स्थायित्व की, वस्तु स्थायित्व की समस्या होती है। अगला, Adolescence की रचना किसने की है? ये बुक का नाम है दोस्तों, Adolescence बुक है, इसके रचनाकार हैं जीएस हॉल। उम्मीद करते हैं दोस्तों जल्द ही एक बुक मार्केट में हम लोग भी लेकर आ रहे हैं। बुक की प्रिंटिंग की प्रक्रिया लगभग प्रारंभ हो गई है और जैसे ही बुक आ जाएगी आप लोगों को उसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अगला दोस्तों, किशोर में जो शारीरिक मानसिक संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं वे अकस्मात होते हैं, कथन किसका है? ये जीएस हॉल का कथन है कि किशोर में जो भी परिवर्तन होते हैं, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो या फिर संवेगात्मक परिवर्तन हो, वो अचानक से होते हैं। ये जीएस हॉल का कथन है। अगला, धार्मिक एवं नैतिक शिक्षा दी जानी चाहिए, किशोरावस्था में दी जानी चाहिए, क्योंकि इस रूप में, इस अवस्था में बालक को जो ज्ञान दिया जाता है वो स्थायी रूप से वो उसके समझ में आता है। अगला, स्टेनले हॉल कहाँ के निवासी थे, कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? तो ये अमेरिका से संबंधित थे। स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को चार शब्द तत्व के रूप में परिभाषित किया। कौन-कौन से बताए थे अभी आपको कथन, सबसे पहला कथन यही पढ़ाया था। तो इसमें आपको अत्यधिक तनाव, तूफान, संघर्ष और विरोध की अवस्था बताया था, तो ये चीज़ें आपको याद हो गई होंगी।
अगला, किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है, तो इस अवस्था में संचय की प्रवृत्ति नहीं आती है। आपको कल भी बताया था, इसके पहले भी एक प्रैक्टिस सेट में भी ये क्वेश्चन आपको कराया था। अब आपको क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, आपको बताना संचय की जो प्रवृत्ति होती है, जो चीज़ों को स्टोर करके संभालने की प्रवृत्ति होती है, ये किस अवस्था में होती है। अधिक से अधिक संख्या में इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर देते रहें, ताकि मुझे पता चलता रहे कितना आप लोगों को समझ में आ रहा है। किशोरावस्था की तो नहीं है, लेकिन संचय की प्रवृत्ति किस अवस्था की विशेषता है। अगला, किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता क्या होती है? तो संवेगों का आधिक्य, कल्पना की बहु-, बहुलकता और मानसिक विकास, यानी कि कल्पनाओं पर निर्भर रहता है व्यक्ति, संवेग अधिक रूप से सक्षम होते हैं और, अ, हावी होते हैं, और मानसिक विकास हो जाता है, शारीरिक विकास भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों संवेग जो इमोशंस होते हैं बालक के अंदर वो आ जाते हैं। उत्तेजना या भावों में जो उथल पुथल आती, जो उत्तेजना और भावों को व्यक्त करने के लिए अन्य विभिन्न प्रकार के रूपों का प्रयोग किया जाता है, वे सभी संवेग के अंतर्गत आते हैं। किस अवस्था में आवेगों की तीव्रता स्थिति उत्पन्न होती है? किशोरावस्था में, चाहे संवेग दिया हो आवेग दिया हो, इस सभी तीव्रता से जिस अवस्था में बालक के अंदर आते हैं वो किशोरावस्था ही कहलाएगी। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, किशोरावस्था में बालक की रुचि लेने लगता है, किसमें रुचि लेने लगता है? तो दोस्तों जब बालक किशोरावस्था में होता है तो वो विषम लिंग पर यानी कि अपने से विपरीत लिंग पर, अ, आकर्षण आने लगता है और रुचि रखने लगता है। बाल्यावस्था में हमने आपको बताया था कि समान लिंग पर यानी कि अपने ही साथ के मित्रों पर बालक है तो बालक, बालिका है तो बालिकाओं के साथ रहना पसंद करता है और किशोरावस्था में विपरीत लिंग के साथ रहना पसंद करता है। अगला, बालक वास्तविक जगत में आ जाता है कब? किशोरावस्था के बाद, क्योंकि किशोरावस्था में बालक मुख्य रूप से समाज से जुड़ जाता है, उसका प्रमुख रूप से सभी प्रकार से विकास परिपूर्ण हो जाता है, तो ये समाज से जुड़ता है तभी तो वास्तविक जगत में आएगा, तो ये किशोरावस्था में आ जाता है। अगला, शक्तियों तथा संवेदनशीलता, अवलोकन, प्रत्ययीकरण, स्मृति, ध्यान, कल्पना, चिंतन, बुद्धि, तर्क आदि में वृद्धि होना, ये मानसिक विकास, ये सभी मानसिक विकास के अंतर्गत ही तो आते हैं। शक्तियाँ, संवेदनशीलता, अवलोकन क्षमता, प्रत्ययीकरण, स्मृति, ध्यान, कल्पना, चिंतन, बुद्धि, तर्क, ये सभी चीज़ें जो होती हैं आपके मानसिक विकास के अंतर्गत आती हैं, याद कर लीजिएगा। अगला, पाठ्यक्रम का क्या अर्थ होता है? तो दौड़ का वह पथ जिस पर बालक दौड़कर दौड़कर बालक अपने व्यक्तित्व का विकास करता है, ये पाठ्यक्रम कहलाता है। या कह सकते हैं पढ़ाई का किसी भी क्षेत्र से संबंधित ऐसा ऐसा क्रम या ऐसा एक आपको कह सकते हैं सिलेबस जो कि बालक को आगे बढ़ाने के लिए उसके निर्माण में सहायक होता है, याद कर लीजिएगा दोस्तों।
अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसके साथ ही साथ बताते चलें जिन लोगों को पीडीएफ में कंप्लीट नोट्स चाहिए हों UP TET, C TET, D triple S B, super TET से संबंधित, वो मेरे व्हाट्सएप नंबर इक्यानवे चालीस उनतीस डबल जीरो बावन इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपको थोड़ी सी प्रोसेस है, फीस है उसकी, वो पे करनी पड़ेगी। उसका सभी hand written notes, important notes आपको पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। इस नंबर पर आप लोग अपना नाम और किस एग्ज़ाम के लिए नोट्स चाहिए उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं। उसके बाद आपको प्रोसेस बता दी जाएगी कैसे आप लोग फीस पे करें। उसके बाद आपको सभी नोट्स प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट अच्छे नोट्स आपके लिए तैयार किए गए हैं। अगला देखिए, स्टेनले हॉल का कथन हो गया है, दोबारा से आया है। आगे बढ़ते हैं। बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति चाहता है किशोरावस्था में, यानी कि समाज से जुड़कर बालक अपनी बातों को मनवाना चाहता है किशोरावस्था में। बालक के सर्वांगीण विकास का दायित्व शिक्षक का और बालक का दोनों का ही होता है। अंधे बालक होते हैं जिनकी दृष्टि जो होती है बीस बटे दो सौ क्यों एक्यूटी, इसके अंतर्गत दृष्टि की जो पावर होती है वो बीस बटे दो सौ होती है। वे अंधे बालकों की श्रेणी में आते हैं, दृष्टिबाधित बालकों में आते हैं। अगला सामान्य, अगला और अंतिम कथन है, देख लीजिएगा। इसके बाद ये सभी तीनों पॉइंट आपके क्लियर हो जाएंगे। तीनों टॉपिक बाल्यावस्था, शैशवावस्था और किशोरावस्था अच्छे से आपको समझ में आ गए होंगे। दोपहर बारह बजे की क्लास और शाम को पाँच बजे की लाइव क्लास से ज़रूर जुड़िएगा। नीचे कुछ लिंक दिए गए इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के, वहाँ से उन क्लासेस को ज़रूर देखिएगा। तो सामान्य बालक संवेगात्मक रूप से संतुलित होते हैं, यानी कि जो बालक संतुलित होता है वो उसे मालूम होता है कि हमें संवेगों का प्रयोग किस प्रकार से करना है। तो ये चीज़ अच्छे से याद रखिएगा, ये सभी पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। अगर क्लास पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस करके कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन का आंसर भी जरूर दे दें। आज की क्लास में इतना ही, दोपहर की क्लास में फिर से मिलेंगे। थैंक यू दोस्तों।